सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप phonepe यूज़ करते हैं और phonepe के अंदर कुछ इस तरह से आपको प्रॉब्लम आ रही है, जब भी आप अपना balance check करने जाते हैं या फिर किसी को पेमेंट करने जाते हैं, पैसा भेजने जाते हैं, या फिर आपको कोई पैसा भेजना है, भेजता है तो वो भी आपको रिसीव नहीं होता, या फिर आप किसी को पैसा भेजने की ट्राई कर रहे हैं तो आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आती है, technical issue. अगर आपको technical इशू दिखाता है, मेनली ये प्रॉब्लम फिलहाल आ रही है sbi बैंक में, तो आपको अगर ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, वैसे तो आप किसी भी बैंक में अगर आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आती है phonepe के अंदर, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो यहाँ पर डायरेक्टली अपने phonepe को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मेरा phonepe है, आपको भी कुछ इस तरह से phonepe को ओपन कर लेना है। जैसे आप phonepe को ओपन करेंगे, then उसके बाद यहाँ ऊपर की तरफ आपको प्रोफाइल देखने को मिलेगी, प्रोफाइल पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे, then उसके बाद आपको यहाँ पर आपके अकाउंट्स देखने को मिल जाएंगे। दो अकाउंट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। आपको यहाँ पर अपने अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास sbi का अकाउंट है तो उसको सिलेक्ट करिएगा। यहाँ पर मैं कर लेता हूँ, ये मेरा अकाउंट है। आपको sbi का, sbi का अकाउंट है तो वो भी ऐसे ही आपको ओपन करना है। Then उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है। स्क्रॉल करके नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर U P I I Ds देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो आ, मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करके रखी हुई हैं। अब यहाँ पर थर्ड है Hamid Panchal three zero three double seven one at the rate A X L और ऊपर आई बी एल और वाई बी एल है। तो यहाँ पर इसको मैं एक्टिवेट कर लूँगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मेरी एक्टिवेट कौन सी हो रखी है, यहाँ पर इसको एक्टिवेट करते हैं, कंटिन्यू। तो आपको जो है अपनी U P I I D को एक्टिवेट कर लेना है गाइस, ठीक है। यहाँ पर जितनी भी एक्टिवेट देखने को मिल रही है, देख सकते हैं मैंने पहले वाली एक्टिवेट कर ली है। कुछ इस तरह से आप एक्टिवेट कर सकते हैं। तीन चार जितनी भी आपको देखने को मिलेंगी आप अपने हिसाब से उनको जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी एक U P I I D काम नहीं कर रही है तो आप दूसरी को एक्टिवेट कर लीजिएगा। तो ऐसे ही आप जो है अपनी U P I I D change करके जो है अपने बैलेंस सेंड करके या balance check करके देख सकते हैं, प्रॉब्लम solve हो जाएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम solve नहीं होती है तो आपको क्या करना है, सेकंड ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अनलिंक बैंक अकाउंट। यहाँ पर अनलिंक बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर डिलीट कर देना है, अपने अकाउंट को डिलीट कर देना है। देख सकते मैंने डिलीट कर दिया है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, यहीं पर आपको फिर से आना है, ऐड बैंक अकाउंट करना है और अपने अकाउंट को ऐड कर लेना है। जिस भी अकाउंट में था, sbi का था तो sbi को ऐड कर लेना है। तो मैं अपने अकाउंट को सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पर सर्च करके यहाँ पर अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है। Then उसके बाद कुछ इस तरह से आपको दिखाएगा और यहाँ पर डन कर दीजिएगा। देख सकते हैं फिर से आपका अकाउंट यहाँ पर ऐड हो चुका है। ऐसे आप जो है डिलीट करके फिर से ऐड कर लीजिएगा, जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो solve हो जाएगी, फिर से आपको देखने को नहीं मिलेगी गाइस। बस इसी बातों का आपको ध्यान रखना होगा। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.